Video में आप लोगों का स्वागत है। Shiba Inu आज में एक वर्तमान की जितनी भी घटनाएं हो रही है, जितने भी लेटेस्ट न्यूज आई है और जितने भी जो एक्सपर्ट है अपना प्राइस प्रेडिक्शन बता रहे हैं, उसको देखते हुए आज Shiba Inu का एक डायरेक्शन हम यहाँ से क्लियर करेंगे कि बेसिकली Shiba Inu में चल क्या रहा है, नेक्स्ट चाल क्या हो सकती है शिबा की। वर्तमान में अगर आप देखें तो Shiba Inu एक ही रेंज में फंसा हुआ है, पूरे 10 से 12 दिन हो चुके हैं, लेकिन इस रेंज को यहाँ पर ज़्यादा <clears throat> changes देखने को नहीं मिला, उसी रेंज में यहाँ पर मूव कर रहा है। मार्केट में एक बड़ा सवाल यहाँ पर सुबह के वीडियो में मैंने बताया था, जिसमें 10 मिलियन डॉलर के शिबा टोकन अपने पर्सनल वॉलेट से एक एक्सचेंज पर ट्रांसफ़र किए जाते हैं ओके एक्स पर, और इसी टाइप से पेप कॉइन भी ट्रांसफ़र किए जाते हैं। वो खबर कम्युनिटी के बीच फैलती है, मार्केट और ज़्यादा शौक हो जाता है। लेकिन इन सबके बीच अगर आप देखें तो जो त्रिकोण ट्रायंगल बन रहा था, त्रिकोण बन रहा था, उसका पैटर्न भी यहाँ पर ख़त्म हो गया। ब्रेकआउट के कोई संकेत अभी तक यहाँ पर देखने को नहीं मिले। इन सबके बीच अगर आप देखेंगे तो जो ट्रेडिंग वॉल्यूम है धीरे धीरे बहुत ही कम होता जा रहा है शिबा में। अगर आप देखेंगे यहाँ सबसे ज़्यादा था, उसके बाद कम हुआ, उसके बाद कम हुआ, कम हुआ, कम हुआ, और देखते देखते आ कल का अगर आप ट्रेडिंग वॉल्यूम देखेंगे तो ना के बराबर था। ये शिबा की यार कम्युनिटी की बहुत बुरी आदत बनती जा रही है, क्योंकि ट्रेडिंग वॉल्यूम अगर जिस टोकन का नहीं होगा तो फिर उसका चाल कैसे बढ़ेगी, जिसकी लिक्विडिटी अगर कम ज़्यादा नहीं होगी तो फिर कैसे वो आगे या पीछे जाएगी। यहाँ पर Next Move क्या संकेत दे रहा है, कई पैटर्न के आधार पर हम यहाँ पर एनालिसिस करेंगे। एंड तक वीडियो वॉच करना। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके जुड़ सकते हैं हमारे साथ, और इस वीडियो में नीचे कमेंट्स में ज़रूर लिखें शिबा क्या चाल चल सकती है आगे, आप क्या सोचते हैं शिबा के बारे में, Next Move क्या हो सकता है। शुरुआत करते हैं सबसे पहली न्यूज़ से। अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो three three billion three three two billion Shiba token Robinhood पर भेजे जाते हैं। ये अभी लेटेस्ट न्यूज़ है 24 घंटे पहले। इससे पहले आप देखते हैं तो 10 मिलियन डॉलर के शिबा टोकन अपने सेफ वॉलेट से एक्सचेंज पर भेजे जाते हैं। आखिर व्हील्स चाहती क्या है, क्या चल रहा है व्हील्स का? यहाँ पर अटकलें काफ़ी नज़र आ रही मार्केट में, काफ़ी चीज़ें यहाँ पर शंकाएं पैदा हो रही है कि आखिर क्या व्हील्स यहाँ पर बेचने की तैयारी कर रही है, क्योंकि अटकलें और साजिशों की एक झड़ी सी लग गई है मार्केट में, और नज़र रखने वाले भी अचंभित है, क्योंकि हाल ही में व्हील्स की तरफ से जो यहाँ पर एक्टिविटी की गई है, जिसमें यहाँ पर बताया गया है कि एक ट्विटर हैंडल से व्हील्स अलर्ट पर कि इतनी बड़ी मात्रा में टोकन को मूव किया गया है। <clears throat> ये ऐसे समय हो रहा है जब यहाँ पर ट्रायंगल बन रहा है, लेकिन इन सबके बीच यहाँ पर कहा जा रहा है कि लिक्विडिटी ना के बराबर होने से संभावित यहाँ पर एक बड़े ब्रेकआउट के संकेत मिल रहे हैं, लेकिन ब्रेकआउट नीचे जाएगा या ऊपर जाएगा एक बड़ा सवाल है यहाँ पर।
बड़े पैमाने पर इन्वेस्टर का कदम आमतौर पर व्हील्स के लिए जाना जाता है, तो खुद को एक नए खेल के लिए यहाँ पर व्हील्स तैयार कर रही है। अब मामला ट्रांजिशन के पीछे असली मकसद क्या है वो तो अभी अज्ञात है, लेकिन जहाँ तक चीज़ें निकल के आ रही है कि शिबा में आगे क्या हो सकता है, तो अगर इस न्यूज़ को हम यहाँ पर देखें तो इसमें बताया गया है कि आगे क्या हो सकता है शिबा में। स्पष्ट तौर पर बताया गया है कि वर्तमान में दसवीं सबसे बड़ी क्रिप्टो करेंसी का जो मार्केट कैप है ये है 19 बिलियन डॉलर के आसपास। इस पिछले सप्ताह 300% की जो रैली आई उसमें मुनाफा वसूली के कारण शिबा की कीमत इतने जग यहाँ तक हाईएस्ट जाने के बाद यहाँ तक गिरी थी। बहुत सारे लोगों ने यहाँ पर अपना जो है सेलिंग करके प्रॉफिट बुक किया और इसी कारण से मार्केट यहाँ पर रुक गया। अब यहाँ पर कहा जा रहा है कि एक एक्सपर्ट के द्वारा क्रिप्टो विश्लेषक है वो, क्रिप्टो एनालिसिस, वो कहते हैं कि प्राइस चार्जेसों के साथ 33 के स्तर पर नज़र बनाए हुए है और समर्थन यहाँ से, क्योंकि इस समर्थन को खोने से शिब का तेजी का दृष्टिकोण अमान्य हो सकता है। अगर इस प्राइस को यहाँ पर कहा जा रहा है कि अगर ये प्राइस यहाँ से नीचे की तरफ जाती है तो यहाँ पर कहा गया है कि ये कहीं ना कहीं अपने लेवल को खो सकती है और नीचे की तरफ गिरावट यहाँ पर आ सकती है। इस बीच शिबा अपने चार्ट को यहाँ पर त्रिकोण पैटर्न पर बना रहा है, तो उसमें जो जो रेजिस्टेंस के ऊपर निरंतर बंद होने से 40% तेजी से ब्रेकआउट भी हो सकता है। ये भी एक संकेत दे रहा है कि अगर यहाँ पर जो इसका रेजिस्टेंस है चार जीरो के साथ 38 पर अगर आता है और यहाँ पर बंद होता है तो यहाँ पर एक 40% से की तेज़ी से यहाँ पर ऊपर की तरफ ब्रेकआउट हो सकता है, लेकिन उसके लिए चार जीरो के साथ 38 तक प्राइस यहाँ पर पहुँचना चाहिए, और जो कि अभी 33 के आसपास, हालांकि 35 के आसपास पहुँची थी लेकिन फिर से मार्केट गिरा, 33 आ गई। ये 38 तक होती है तो एक बड़े ब्रेकआउट ऊपर की तरफ मिलेगा, लेकिन अगर ये 33 की प्राइस खोती है, यानी कि हम माने 30 तक आती है चार जीरो के साथ, तो फिर नीचे की तरफ सेलिंग ज़्यादा हावी हो सकती है। ये एक्सपर्ट के यहाँ पर बड़ा जो है विश्लेषण किया गया है। तो ये थोड़ा सा आपको नज़र बनाए रखना है कि शिबा इस टाइप Next Move क्या कर सकता है। यही इसी बीच व्हील्स की तरफ से भी यार यहाँ पर काफ़ी टोकन को एक्सचेंज पर भेजा जा रहा है, तो ये भी एक बड़ी वजह हो सकती है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि इतनी बड़ी मात्रा में जब शिबा टोकन यहाँ पर सेल के लिए जाएंगे तो ऑब्वियसली मार्केट को डाउन कर देंगे। अगर ऐसा हो जाता है तो यहाँ पर बड़े डाउनफॉल शिबा के दिखेगी और हो सकता है तो रैली ही ख़त्म हो जाए। लेकिन इन सबके बीच बिटकॉइन थोड़ी आशा बनाए हुए है, क्योंकि बिटकॉइन में कहा जा रहा है कि मार्च के एंड लास्ट वीक में एक बड़ी बाइंग बिटकॉइन में आपको देखने को मिलेगी, एक बड़ा पंप यहाँ पर बिटकॉइन में आने के है। अगर ये पॉसिबल हो जाता है तो ऑब्वियसली फिर मार्केट यहाँ पर Shiba Inu का भी पंप कर जाएगा, लिक्विडिटी ऑटोमेटिक शिबा में बढ़ जाएगी। लेकिन पूरा दारोमदार फिर से बिटकॉइन के ऊपर आ जाता है। <clears throat> हालांकि 12 से 18 महीने में बिटकॉइन 1.5 लाख डॉलर का प्राइस प्रेडिक्शन बताया जा रहा है, जो पॉसिबल है। मुझे भी लगता है कि हाँ वहाँ तक आसानी से पहुँचेगा। लेकिन शिबा में लिक्विडिटी और शिबा में ट्रेडिंग को वापस लाने के लिए बिटकॉइन का एक पंप करना ज़रूरी है और ये 20 तारीख के पहले पहले नज़र नहीं आता है कि शिबा में कुछ पंप आ सकता है। इस बीच अगर बिटकॉइन 20 के बाद पंप करता है और Shiba Inu यहाँ से 33 से नीचे गिरता है तो नीचे की रैली शुरू हो सकती है, जो कि लोगों को हावी कर देगी कि यार चलो 200 परसेंट ढाई सौ परसेंट अभी भी प्रॉफिट में है, चलो बुक कर लेते हैं। तो ये एक वजह हो सकती है जिससे मार्केट नीचे की तरफ भी डाउन हो सकता है। तो कहने का मतलब दोनों बातें हैं, शिबा किस टाइप से यहाँ पर जो है एक्टिविटी दिखाता है, लेकिन व्हील्स की शानदार वापसी भी यहाँ पर कही जा रही है। अगर एक दूसरी न्यूज़ देखेंगे तो अगर यहाँ पर देखेंगे 198% की व्हील्स की एक्टिविटी यहाँ पर भी हुई है, यानी कि ये बाइंग की तरफ हुई है और इस गिरती हुई प्राइस में व्हील्स ने बड़ी मात्रा में यहाँ पर इन्वेस्टमेंट किया हुआ है। तो ये भी एक कहीं ना कहीं आकर्षक पैदा आकर्षण पैदा करती है कम्युनिटी के बीच में और कहा जा रहा है कि इतनी बड़ी मात्रा में शिबा टोकन को यहाँ पर इन्होंने बाई किया है, तो ये एक अच्छी व्हील्स है जो यहाँ पर बाइंग कर रही है। देखिए ज़रूरी नहीं व्हील्स एक जैसा निर्णय ले, कई बार व्हील्स अपने अपने हिसाब से डिसीजन लेती है। तो यहाँ पर किस आधार पर 198% की 24 घंटे में व्हील्स की ट्रांजेक्शन हुए हैं बाइंग की तरफ, तो यहाँ पर यह भी कहा जा रहा है कि शिबा कम बैक कर सकता है। जैसा कि मैंने दोनों स्थिति आपको बताई है कि मार्केट 38 से ऊपर जाएगा और 30 से नीचे गया तो नीचे जाएगा। यही ब्रेकआउट और यही ट्रायंगल कम्युनिटी भी यहाँ पर देख रही है और व्हील्स भी नज़र बनाए हुए हैं। लेकिन इन सबके बीच इन्वेस्टरों की भावना में उछाल के कारण Shiba Inu भी यहाँ पर बढ़ेगा, क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखते हैं तो Shiba Inu के ऊपर अभी भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनकी नज़र है और यही इन्वेस्टर आगे जाके व्हील्स मतलब शिबा में बड़ी बाइंग करने वाले हैं। मतलब I think अभी हमें ऐसे बहुत सारे जानकारी मिली है जहाँ पर कहा गया है कि इन्वेस्टर पूरी तरीके से शिबा पर बारीकी से नज़र बनाए हुए हैं और आने वाले समय में जैसे ही एक लिक्विडिटी होती है Shiba Inu में ट्रेडिंग बढ़ती है, 1948% तक की यहाँ पर पंपिंग के आसार बन रहे हैं जो ऊपर की तरफ बढ़ सकता है और 700% तक यहाँ पर व्हील्स की जो है एक्टिविटी बढ़ सकती है। ये भी एक संकेत बड़ा यहाँ पर बताया गया है। तो 1948% तक की यहाँ पर बताया गया है और Shiba Inu की मात्रा में लगभग 3000% की ग्रोथ यहाँ पर जो है देखी जाएगी। हालांकि यह रैली नहीं है, एक प्रकार की एक ग्रोथ है जो इन्वेस्टरों का यहाँ पर आना जारी रहेगा और कहीं ना कहीं शिबा पर इन्वेस्टरों का विश्वास और बाजार की जो भावना है उसके अनुरूप यहाँ पर चीज़ें होगी। तो वेट करना है थोड़े से एक दो दिन का, यहाँ पर स्थिति क्लियर होगी और जिस भी दिशा में जाती है मार्केट में बड़ी-बड़ी चीज़ें यहाँ पर घटित होगी। और ऐसी ही अपडेट्स पाने के लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा। जो भी अपडेट्स रहेगी मैं आपको रेगुलर बेस पर देता रहूँगा शिबा में। लेकिन बड़े न्यूज़ है, अभी सुबह ईटीएफ को लेकर भी एक बड़ी न्यूज़ आई थी चीज़ें कहीं ना कहीं अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर रहे हैं शिबा को तो करते रहिए, कोई पैनिक होने की आवश्यकता नहीं है। लॉन्ग टर्म के विजन के साथ शिबा काफ़ी अच्छा प्रदर्शन करेगा, क्योंकि बिटकॉइन और हाल्विंग और इथेरियम और ईटीएफ ऐसी बड़ी बड़ी न्यूज़ है जो मार्केट में आना है, जो बड़े पंप करवाएगी। लेकिन शॉर्ट टर्म की अगर आप इन्वेस्टर है तो फिर आपको थोड़ा सा हर न्यूज़ से अवगत रहना पड़ेगा। लॉन्ग टर्म के हिसाब से घबराने की आवश्यकता नहीं है आपको। होल्ड इज़ गोल्ड के साथ आगे बढ़ते रहिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और अपना ओपिनियन जरूर कमेंट्स करना, आप क्या सोचते हैं शिबा कहाँ जाएगा। नमस्कार।